20 days option trading challenge वीडियो में आपका स्वागत है तो friends challenge का एप 15 रहवा दिन है आज की दिन मुझे कितना का profit हुआ कितना का loss हुआ आईए मैं आपको बताता हूँ तो आज देखेंगे market bank nifty में gap down open देखने के लिए मिला और nifty 50 में हम देखेंगे तो nifty 50 में gap up open देखने के लिए मिला इस तरह का जो index में जो दुनों में changing है मेरे पास अभी इस तरह में कोई setup अब लेवल नहीं है जब setup बनेगा उसके बाद से काम करना चाहिए आपको भी पता होगा कि जब तक setup नहीं बनता है आपका तो आपको trade नहीं करना है लेकिन मैं आज trade लिया जब तक मैं trade करूंगा लूंगा नहीं तब तक मुझे पता नहीं चल पाएगा कि ये तो आज का बात है कि एक index में gap up open देखने के लिए मिला और एक index में gap down open देखने के लिए मिला future में भी इस तरह का scenario बनता है तो उसमें किस तरह से trade करना है मुझे आज की mistake से वह पता चल जाएगा तो आज के trade मे दो trade किया गया कितना trade किया गया है जो कि आपको बगल में देख रहा होगा एक लिए गया था चिलीजरे आट सो का put लिया गया था जिसमें चौअ सो बारे रुपय का उसकी बात से फिर से put लिया गया है नियुटी 50 में काम किया गया है 20,950 के put में काम किया गया है जिसमें profit को bulks किया गया है अधिक नही 115 रुपया profit को bulks किया गया है तो overall आज का trade में है जो मुझे loss हुआ है वह 497 रपया का loss हुआ है तो आए से मैं note कर देता हूँ मैं आपके साथ बिल्कुल transparent रखता हूँ कि कितना profit हुआ मुझे कितना loss हुआ तो simply मैं अपना book open कर रहा हूँ आपको loss होगा तो उसे कभी घबराना नहीं है आपको loss से कभी घबराना नहीं है और profit से भी आपको घबराना नहीं है तो आज bank nifty और nifty 50 दोनों में trade लिया गया है इसमें यह मैं note कर देता हूँ चलिए मैं simply loss को note कर देता हूँ यहाँ पर देख सकते हैं कि bank nifty में 4800 के put में work किया गया था जिसमें loss को book किया गया है 612 रुपए 2950 के P.E. में work किया गया था nifty 50 में जिसमें profit को book किया गया 115 रुपए overall बात करें तो 497 का जो है हम लोग का loss नहीं है तो यहाँ पर इसको rate कर देते हैं और simply मैं यहाँ पर इसको save कर देता हूँ का जिसमें का जिसमें परिया बात्यस रुपए